कवीता एक इतनी शक्ती हमें देना दाता सोप्रतम विकल्पु आपेला छे काव्य में इश्वर को किस रूप में संबोधित किया गया है दाता कवी किसकी रोष्टी मागता है ग्नान दुश्मन से हमें किसके खोचाने का डर है खुद के जाने कैसे ये खाली जग्या थमी है धर्ती चलना पचे खाली जग्या वापेले छे मन का विश्वास कमजोर होना हर बुराई से बचते रहे हम सबका जीवन ही बन जाए मधुवन करदे पावन हर एक मन का कोना खोन दे खुद को ही दुश्मनी से बोज ममता से तुईये उठाले सही वाक्यान्स जुनकर विधानों को पुर्णा किजिये भूल कर भी हमसे कोई भूल ना हो हम सभी को खुश्यों के फूल बाटे इश्वर की रचना का अंत नहीं होना चाहिए हमें कैसे रास्ते पर चलना चाहिए क्यों हमें नेकी के रास्ते पर चलना चाहिए क्योंकि इसी से जिवन में सुख और शांती मिलती है आने वाला कल कैसा होगा आने वाला कल बीते हुए कल से अच्छा होगा हम इश्वर से कैसी जिन्दगी की कामना करते है हम इश्वर से भली जिन्दगी के कामना करते है हमारे मन में कैसी भावना नहीं होनी चाहिए हमारे मन में किसी के बदला लेने की भावना नहीं होनी चाहिए हमें किसके बारे में सोचना चाहिए हमें दूसरों के बारे में सोचना चाहिए कि हमने दूसरों के लिए क्या किया है हमारा मन पावन कैसे बनेगा हमारा मन करुणा के जल से पावन बनेगा कविता में कैसा जल बहाने की प्रार्थना की गई है क्यों कविता में करुणा का जल बहाने की प्रार्थना की गई है उससे हमारा मन पवित्र बनेगा किसकी रचना का अंत नहीं होना चाहिए इश्वर की बनाई हुई रचना का अंध नहीं होना चालिये निम्ले रिखित प्रश्णों के उत्तर दीजिए मन का विश्वास कमजोर होना ऐसा कभी ने क्यों कहते है लोग भगवान की शक्ती पर विश्वास करते है वे मानते हैं कि भगवान दयाल है सबका रक्षक है आज दुनिया में अत्याचार और बुराई बढ़ते जा रहे है कभी भगवान से प्रातना करते हैं कि ऐसे समय में वे अपनी शक्ती का परिच्चे दे ताकि लोगों का विश्वास कम ना हो धर्ती पर हर तरफ क्या है? क्यों है? धर्ती पर हर तरफ जुल्म और बेबसी है हर आदमी डरा डरा सा है कोई एसी शक्ती दिखाई नहीं देती जो अत्याचारियों का सामना करे और उन्हें लोगों को सताने से रोके हम जगत में क्या अरपन करना चाहते है क्यों हम जगत में सूख, शांती और मेत्री भाव अरपन करना चाहते है क्योंकि आज जगत में बुराईया बढ़ रही है जीवन में सूख, शांती का अभाव है लोग एक दुसरे से बदला लेने के लिए ततपर है इसलिए इस अशान्त और दुखी जगत को हम सूख, शान्ती और मेत्री अरपन करना चाहते है हम सभी को क्या बाटना चाहते है क्यों हम सभी को खुश्यों के फूल बाटना चाहते है क्योंकि अपने आस्तास के लोगों को सुखी बनाना हमारा करतव्य है उसके जीवन में काटे होगे तो उन काटों के चूबन हम भी महसूस करेंगे इस दज से बचने के लिए हम उन सबको खुश्रा के फूल बाटेंगे सबका जीवन ही बन जाए मधुवन का भावार्थ क्या है मधुवन का अर्थ है वह बगीचा जिसमें सुन्दर और खुश्बुदार फूल खिले हो हम सबको खुश्रों के फूल बाटने चाहिए जिससे उसका मन प्रसंता से भर जाएगा वे आनंद और उल्लास का अनुभव करेंगे इस प्रकार उसका जीवन सुखी बन जाएगा चलो इनह पच्छी खाली जेगिया वापे लिछे राथा पटने में तेज है लेकिन खेल में नहीं रोहीत बहुत तेज भागा क्योंकि वह गाड़ी पकड़ना चाहता था सुरेश को बुखार था फिर भी वह स्कूल गया मैं समझता हू कि वह क्या कहना चाहता है आप चाई पसंद करेंगे या कोफी मैंने सुबह की पठाय कर ली ताकि शाम को खेल सको अध्यापक रुक गए और लड़के के बोलने की प्रतिक्षा करने लगे विशेशन उप्योकरी नेवाक्य बनावानू छे सुन्दर यह मूर्ती सुन्दर है चार गाई के चार पेर होते है उसका उसका भाई विदेश गया थोड़ा मुझे थोड़ा पानी चाई लाल मुझे लाल गुला पसंद है तीसरा तीसरा कमरा खाली है पंदर वह पंदर दीन स्कूल नहीं आया सैउक्ता क्षर में शब्द बनाकर वाक्य प्रयोग कीजिए चर बे च छे च कच्चा यह आमका कच्चा है त, कुट्था कुट्था वफादार जानवर है न, अन, अन खेत में बेदा होता है द, बुध्ध, यह बुध्ध की मुर्ति है द, विद्थवान, यह विद्थ्वान पुरुशे, शुव, विश्व, विश्व में शान्ति होनी चाहिए या असहय आज असहय गर्मी है म पद्म उसके चरण पद्म जैसे है चरण निम्लियन के द्वाग काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखिए बैर होना किसी का किसी से भावना मन में बदले की ना हो हम में से किसी की किसी ने दुश्मनी न हो और अगर कभी हो जाये तो हमारे मन में उसका बदला लेने की भावना पेदा न हो अपनी करुणा का जल तु बहा के कर दे पावन हर एक मन का कोना है इश्वर तु अपनी करुणा का जल बहा कर हम सब के मन का हर कोना पवित्र कर दे चला हिंदी मा फक्रो आपेलो छे एन गुजराती करवानू छे आहीं फक्रो तमने आपेलो छे एक चकली विलुक्षपर रहती हाती, तेनो माला विलुक्षपर होतो, मालामा तेना त्रण बच्चा हाता, ते पोताना बच्चा साथे रहती हाती, एक दिवस एक शिकारी तेयां आवियो, ते चकली ने माली नाखवाई छतो होतो, चकली ये बच्चाने मालामा माथु नीच पानी के बीना तो हमारा जिना मुश्किल हो जाता है पीने नहाने खाने खाना बनाने और सफाय तथा खेती की सिंचाई के लिए हमें पानी यानी वर्षा की जरुरत पड़ती है चलो बीजयो आपे लोजे के बारिश होने से किचड़ होता है गंद की फैलती है बीमारिया बढ़ती है इना विशे तमें शुरू लखे शकोई तमारे लखवानू एक बार मैंने अपने मित्र से कहा कि अब तो इस गर्मी से जितना जर्दी छुटकारा मिले इतना अच्छा उसका उत्तर देने के लिए मिरे मित्रे ने कहा कि क्या यार तुम बारिश को बुला रहे हो बरसत हुई नहीं कि सब ज़ग किचड़ ही किचड़ गंद की फैलती है और बीमारिया बढ़ती है चल चितर आपे लूचे चितर न वरण तमारे तमारे शब्दों मा करवानूँचे इस चितर में समुद्र के तट का द्रश्च दिखाया गया है समुद्र में एक नाउ है जिसके पाल पर ध्वजा फ़हर रही है एक लड़का तैर रहा है, एक लड़का गेन से खेल रहा है, उसके पास एक महिला खड़ी है, तट पर एक लड़का पतंग उड़ा रहा है, एक लड़की हाथ में थेल लिए घुम रही है, दो लड़के रेत में घरों दे बना रही है, एक गुबारे बाला खड़ा है, एक ल यो ऐसा अगर कहता है भगवान के एसे पांच नाम लिखे संकट मोचन, तारनहार, गरिब नवाज, दिनानात और खटखटवासी चल इस कविता जेसी किसी अन्य प्रात्ना की कुछ पंगतिया लिखिये, मैं उन्मत प्रेम की लोभिन रदै दिखाने आई हूँ, जो कुछ है, बस यही पास है, इसे चठाने आई हूँ, तमारू आ कविता पूरी थाएचे, ठेंक्यू